नमस्कार दोस्तों, आज हम लेके आए हैं वन प्लस ब्लूटूथ वायरलेस जेड, जिसको हम आज यहाँ पर हार्ड रीसेट करना सीखेंगे, क्योंकि ब्लूटूथ वायरलेस जेड में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं। पेयरिंग की काफ़ी सारी चार पांच डिवाइस एक साथ पेयर कर लेते हैं तो वहाँ पर रीसेट करना ज़रूरी हो जाता है और काफ़ी सारी दिक्कतें आ जाती हैं। चार्जिंग की कभी-कभी प्रॉब्लम्स आ जाती है और यहाँ पर जो डबल पेयर डिवाइस है कभी-कभी प्रॉब्लम कर जाते हैं, इसलिए इसको हार्ड रीसेट करना ज़रूरी हो जाता है कभी-कभी। तो इसको हार्ड रीसेट किस तरीके से कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। मेरा नाम है दीपक, तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं शुरू। तो आपको सबसे पहले कुछ नहीं करना है, आपको देख इनको आपको पता ही है कि इनको जो चुंबक को हटा देते हैं तो यहाँ पर ये ऑन हो जाता है। सबसे सिंपली अपन को इसको ऑन कर लेना है। तो इंडिकेटर लाइट यहाँ पर ऑन हो चुकी है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्लस माइनस के जो वॉल्यूम के बटन है, यहाँ पर प्लस माइनस के वॉल्यूम के बटन है और बीच में एक मैन्युअली ऑन ऑफ का बटन है। तो आप जानते ही हैं प्लस माइनस के वॉल्यूम के बटन को आपको यहाँ पर थोड़ा सिंपली प्रेस करके होल्ड करके रख लेना है। देख लीजिए, मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको, थोड़ी देर प्रेस करके होल्ड करके रखना है। तो आप लाइट इंडिकेटर को देख सकते हैं, यहाँ पर थोड़ी ब्लिंक करती है और रेड लाइट होती ही बंद हो जाती है। तो बस सिंपली हो चुका है रीसेट। और पूरा देखना है वीडियो, क्योंकि ये चालू करने के लिए इसको आपको यहाँ पर जो चुंबक है इसको एक बार लगाने के बाद में सिंपली इसको जैसे इसको लगाने के बाद में इसको हटा लेना है, तो ये सिंपली ऑन हो जाता है। तो इस तरीके से अब हो चुका है पूर्ण रूप से हार्ड रीसेट। तो अब अपन आप इसको फ़ोन में डिवाइस को पेयर कर सकते हैं, वापस नए सिरे से पेयर कर सकते हैं। और काफ़ी सारे जो डिवाइस थे इसमें जो पेयर थे वो सब कुछ रीसेट हो चुका है। तो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो लाइक ज़रूर कर ले, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। Thank you.